सो मज़े की बात है ये कि यहाँ पे लोगों को रियलाइज़ नहीं हो रहा है कि अगर बिटकॉइन यहाँ पे 20 परसेंट का भी करेक्शन देता है अभी करंट के प्राइस से, तो बिटकॉइन स्टिल पचास हज़ार डॉलर से ऊपर होगा। तो जिन लोगों का टारगेट था थर्टी के का, थर्टी फाइव के का, वो अब शायद उन्हें इस बुल सीज़न में या अगले बुल सीज़न में भी देखने को नहीं मिलने वाला है। सो इससे आपको एक लेसन सीखने को मिलता है कि अगली बार आपका जो टारगेट है डिप बाइंग का, उसको थोड़ा रियलिस्टिक रखें, फोकस करें बाइंग पे किसी चीज़ को। अगर आपको उस पर कन्विक्शन है, अगर आप कन्विक्शन रखते हैं आगे क्रिप्टो का बुल रन आने वाला है, आपको लगता है कि हाँ this is the right time, so किसी की भी बात में आके बहुत लोअर टारगेट्स ना रखें, बिकॉज फिर मार्केट आपको चांस नहीं देने वाली है। तो ये तो हो गया बिटकॉइन के बारे में एक फैक्ट। और मार्केट में देखिए काफ़ी सारे कॉइन्स, काफ़ी सारे कॉइन्स में पंप आ रहा है, काफ़ी सारे कॉइन्स ऑलरेडी पंप हो चुके हैं। जैसे कि अगर हम देखें डोज कॉइन को तो 47% एक हफ्ते में पंप हो गया है। बट हम आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसा कॉइन जहां पे एक बहुत मेजर फड आ रहा है मार्च में। उस फड को भी मैं आज क्लियर कर दूंगा आपके लिए विद प्रूफ, कोई भी बात आपसे हवा में नहीं करी जाएगी। और साथ ही साथ आज की वीडियो के टॉपिक्स हैं, पहले तो हम बात करेंगे कॉइन के बारे में, क्या न्यूज़ है जो पंप कर सकती है इस पूरे सेक्टर को जिसमें ये कॉइन आता है, फड क्या है उस कॉइन के अराउंड, ये मैं आपको बताऊंगा। कैसे आप, ये एग्जांपल दूंगा कि कैसे आपको बेवकूफ़ बनाया जाता है इस फड से। देखिए ये जो फड है ना, ये बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स करते हैं और करते इसलिए क्योंकि भाई उनको तो बनाना है कंटेंट, ठीक है ना। कुछ भी होगा तो वो TWITTER पर डाल देंगे, यूट्यूब पर डाल देंगे कि ये हो रहा है वो हो रहा है, बट आपको क्या फ़ायदा होगा, उससे क्या नुकसान होगा, ये एनालिसिस आपको करनी ज़रूरी है, जिसके लिए मैं आज आपको हेल्प करना चाहता हूँ। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि चार्ट लेवल ऐसा कौन सा है, चार्ट पे लेवल कौन सा ऐसा प्राइस है, अगर इस प्राइस को क्रॉस कर देता है ये कॉइन तो पूरे साल इस कॉइन की बातें आपको होती दिखेंगी। बट अगर आप पहले थोड़ा सा ध्यान दे देते हो तो यहाँ पे आपको ज़्यादा फ़ायदा बनता दिखेगा। तो सबसे पहले तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्त, और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे छोटा सा वन थाउजेंड लाइक्स का। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं और अगर हमारी पास की वीडियोस आप देखते हैं, पास की वीडियोस का रिजल्ट देखते हैं, तो आप चैनल को छोड़ के इतनी जल्दी जा नहीं पाएंगे और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। सो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो TELEGRAM पे भी नहीं होंगे, तो TELEGRAM का ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे मैं आपको अपकमिंग न्यू कॉइन्स की रिसर्च देता रहता हूँ। जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था पोर्टल पे, सो पोर्टल की एक डिटेल रिसर्च मैंने दी थी, पोर्टल का बाइंग स्ट्रैटेजी भी यहाँ पे शेयर किया, कौन से प्राइस पे बाई किया है, कैसे मैंने पोजीशन साइजिंग रखी है, वो सारी चीज़ें अपने TELEGRAM चैनल पे मैं शेयर करता रहता हूँ। पर बहुत सारे लोग एक गलती कर देते हैं कि नीचे दिए गए लिंक से नहीं ज्वाइन करते हैं, वो सर्च करते हैं TELEGRAM पे जाके एंड फिर वहाँ पे दस से बीस फेक चैनल आ जाते हैं, वहाँ पे फंसते हैं और कुछ लोग वहाँ पे उन स्कैमर्स को पैसा भी दे देते हैं। सो ऐसा मत करो। अगर आपको TELEGRAM चलाना आता है तो नीचे के लिंक से आप ज्वाइन करें, नहीं आता है तो इस चीज़ को स्किप करें। आपको यूट्यूब पे, TWITTER पे भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जब मैंने बोला TWITTER पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी तो बहुत सारे लोगों को चाहिए कॉल, बहुत सारे लोगों को चाहिए क्विक वीडियो, बहुत सारे लोगों को चाहिए कि जल्दी जल्दी सीधा पॉइंट पे आ जाएं। तो पॉइंट की बात मैं TWITTER पे करता हूँ, जैसे कि मैंने आज यहाँ पे टाओ का चार्ट शेयर किया और क्लियरली बताया कि सिक्स, सिक्स नाइन्टी सिक्स डॉलर से ऊपर ये प्राइस डिस्कवरी रेंज में चला जाएगा अगर यहाँ पे क्लोजिंग होती है। तो आने वाले टाइम में आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। ऐसी काफ़ी सारे ट्वीट्स जो मैंने यहाँ पे शेयर किए वो अच्छा चल रहे हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर किया था एस का चार्ट, जब एस था यहाँ पे 11.54 डॉलर्स पे और पहले टारगेट पे ऑलमोस्ट एस पहुँच चुका है। सो इन सब चीज़ों पे अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको और ज़्यादा फायदा होगा। TWITTER पे होना वैसे भी बहुत ज़रूरी है आपकी cryptocurrency जर्नी के लिए, बिकॉज TWITTER पे आपको जो रियलिटी है वो पता लग जाती है मार्केट की, आपको न्यूज़ फास्ट मिलती है, आपको एनालिसिस ज़्यादा मिलती है, आपको ट्रेंड देखने को मिलते हैं और आपको देखने को मिलता है कि क्या सब चल रहा है स्पेस में। तो TWITTER पर अकाउंट ज़रूर बनाइएगा, नीचे दिया हुआ है मैंने अपनी प्रोफाइल पे लिंक TWITTER का, और TWITTER पे मैंने और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी दिखा रखी हैं जो आपके काम आएंगी, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सब चीज़ें मैं TWITTER पर डालता रहता हूँ, तो TWITTER पर फॉलो कर सकते हो, नीचे ऑफिशियल लिंक है। सो, अब यहाँ पे कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि मैंने बोला था कि जो स्ट्रैटेजी है बुल रन के लिए वो चेंज हो चुकी है अपनी, तो ठीक है। बहुत बार हमने पचास परसेंट टू एक्स, पचास परसेंट टू एक्स, कई सारे कॉइन फ्री कर रखे हैं, endless coins in the past two years. But अब यहाँ पे स्ट्रैटेजी ऐसी हो गई है कि रिसर्च करनी है, कन्विक्शन रखनी है, बाय करना है, होल्ड करना है और रॉकेट को फ्लाई करते रहने देना है। तो बाईस सेंट के आसपास मैंने वीडियो बनाई थी ऑन्डो पे, जब आर, आर डब्ल्यू ए पे ज़्यादा मेरी इन्वेस्टमेंट है नहीं, but Ondo is one of my gems in R W A, और ट्वेंटी टू सेंट्स पे हमने बाइंग करी थी और काफ़ी सारे लोगों ने हमारे साथ बाइंग करी और वो यहाँ पे प्रॉफिट बना रहे हैं। ऐसी काफ़ी सारी बाइंग है। अगर मैं एक वीडियो बनाना चाहूँ इस चीज़ पे कि कितनी बाइंग हमारी कितने प्रॉफिट में चल रही है, तो शायद वीडियो बन जाएगी दो घंटे की। बट अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आगे जाके आपको वैल्यूएबल कंटेंट मिलता रहेगा। तो आज के कॉइन की बात करें तो आज का कॉइन है आर्बिट्रम। जो भी बंदा यहाँ पे वीडियो बंद करके आर्बिट्रम को हंड्रेड एक्स से फिफ्टी एक्स से ट्वेंटी एक्स से लॉन्ग कर देगा या फिर थ्री एक्स से भी लॉन्ग कर देगा और ये सोचेगा हो अब तो मैं अमीर हो गया हूँ, तीन स-, दो साल बाद खोल के देखूंगा थ्री एक्स का ट्रेड ये कई हज़ार गुना देगा, अपनी जॉब छोड़ दूंगा, बिजनेस करने की जरूरत नहीं है। ये आपकी एक गलत फहमी है। क्रिप्टो मार्केट में पैसा बनता ज़रूर है बट ओवरनाइट सक्सेस नहीं आती, ओवरनाइट होता है अकाउंट ब्लो ऑफ। तो वो सब चीज़ें मत करो। यहाँ पे पूरी वीडियो देखो, पूरी एनालिसिस देखो, एक गेम प्लान के साथ काम करो, आपको हमेशा ही फ़ायदा होगा। सो आर्बिट्रम के बारे में ऑलमोस्ट सारे लोगों को पता होगा that this is a layer two blockchain for scaling Ethereum. तो ये तो हुई बेसिक सी बात। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो मार्केट कैप चल रही है अभी two point five six billion पे। अब एक छोटी सी चीज़ मैं डिस्कस करना चाहूँगा बिफोर स्टार्टिंग द एनालिसिस कि लोग कहते हैं कि इतना महंगा कॉइन मत बताओ टू पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर का, मुझे तो बताओ टू हंड्रेड मिलियन का। तो ऐसा नहीं होता है। अगर आप देखोगे जब सोलाना था सेवन डॉलर्स पे, जब उस पर मैक्सिमम फट था, यहाँ पे भी मैक्सिमम फट आने वाला है अभी, कुछ इन्फ्लुएंसर यहाँ पे फटाफट फटाफट फट करना चालू करेंगे अगले दस दिन के अंदर अंदर। सो वो मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ उसको आपको हैंडल कैसे करना है। और सात डॉलर पे ना सब फट कर रहे थे और सोलाना की मार्केट कैप तब भी इससे ज़्यादा थी और आज की डेट में और ज़्यादा हो चुकी है। तो ऐसा मत सोचो कि two point five billion dollar market cap है तो पंप नहीं आएगा। पास बुल रन में एडा जैसे शिट कॉइन ने हंड्रेड बिलियन डॉलर की मार्केट कैप कैप्चर कर ली थी and this is Arbitrum way more better than ADA या फिर किसी भी कॉइन से अगर आप कंपेयर करोगे पास के जो कॉइन थे उनसे अच्छी टेक्नोलॉजी, अच्छा इकोसिस्टम है, अच्छी ग्रोथ है, राइट। वो सब चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और यहाँ पे अब एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ लोगों के माइंड में जो लोग गलती करते हैं। तो अब इसको मैंने वीडियो भी बनाई थी, मैंने अपने pro channel में यानी कि लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल में वन पॉइंट थ्री थ्री के ऊपर एक ब्रेकआउट दिया था, ठीक है। सो काफ़ी अच्छा हमें ब्रेकआउट मिला है, काफ़ी अच्छा पंप भी हुआ। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि किसी ने वन पॉइंट थ्री थ्री पे खरीद लिया तो आप खरीदोगे नहीं दो डॉलर पे, क्योंकि आपको लग रहा है अब दिस इज़ एक्सपेंसिव और चीज़ ऐसे ही भागती चली जाएगी। तो बात मैंने आपको बता दी है कि मेरी स्ट्रैटेजी तो चेंज हो गई है, बट आपको अपने फंड के हिसाब से स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए।
अगर आपको लगता है कि किसी कॉइन में आपने पैसा लगाया, फॉर एग्जांपल आपने ऑन्डो मेरे साथ खरीदा था, तो मैं इसको इसलिए नहीं बेच रहा हूँ क्योंकि मेरे पास पार्शियल फंड्स से एंट्री थी, राइट, एंड मेरे पास फंड्स और भी बढ़े, तो अब मेरे को इसको बेचने की जरूरत नहीं है, मैं इसको बुल रन में ही देखूंगा। काफ़ी सारे कॉइन्स के साथ मैं ऐसा कर रहा हूँ। I have change my strategy. Hold your profit strategy मैं यूज़ करूँगा जब मुझे लगेगा कि हाँ मेरे पास फंड शॉर्ट हो रहा है हाथ में काम करने के लिए आगे मार्केट में, बिकॉज बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आनी है, नए कॉइन्स आने हैं, एथिर आना है, अल्टीवर्स आने हैं एंड व्हाट नॉट. तो 27 अपकमिंग कॉइन्स की लिस्ट आपको TELEGRAM में मिल जाएगी, वो आप जाके देख सकते हो, पिंड है, वहाँ पर रिसर्च भी कर सकते हो। तो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि अपनी स्ट्रैटेजी अपने हिसाब से बनाओ, किसी को ब्लाइंडली फॉलो मत करो। आपकी स्ट्रैटेजी आपके पैसे के हिसाब से होगी। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि cryptocurrency में technical analysis, fundamental analysis matter करता है, वो सब चीज़ें आती है बाद में। सबसे पहले आपको मनी मैनेजमेंट आना चाहिए। अगर आपको मनी मैनेजमेंट नहीं आता तो हो गया काम आपका, ठीक है। सो यहाँ पे हमने बात कर ली आर्बिट्रम की, यहाँ पे बात कर ली हमने स्ट्रैटेजी की। अब बात करेंगे हम, मैंने आपको बता भी दिया कि हमने 1.33 पे लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल में इसको ब्रेकआउट को कैच किया था। तो अब मैं यहाँ पे दोबारा से रेडी हूँ। ऑब्वियसली 1.33 पे जो कैच, कैच किया था उसको बेचा तो है नहीं, और 95 सेंट्स पे भी कैच किया था तो उसको भी बेचा नहीं है, ठीक है ना। तो ये मेरी स्ट्रैटेजी है, बट आपको अपनी स्ट्रैटेजी के हिसाब से काम करना है। अब बात करते हैं, मैंने आपको बोला था कि एक न्यूज़ आने वाली है जिससे यहाँ पे लेयर टू ब्लॉकचेन्स का पूरा स्पेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा पंप करेगा, which is E I P four eight four four. Simple language में समझाता हूँ, E I P four eight four four is basically for making layer two blockchains more scalable, more fast and more cheap for Ethereum. तो इथीरियम का अपडेट है बट है totally around layer two blockchain. So ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। और जब बात करेंगे हम लेयर टू ब्लॉकचेन्स की, तो लेयर टू ब्लॉकचेन्स में अगर आप देखोगे तो टी वी एल अब सबसे ज़्यादा आर्बिट्रम में है। तो अगर आप देखोगे फंडामेंटली, अब मेरे को यहाँ ना सोल वाइब्स आती हैं। सोल वाइब्स क्यों आती हैं, आप समझो उस चीज़ को कि सोलाना जब फट चल रहा था ना तो फंडामेंटल्स में कोई दिक्कत नहीं थी सोलाना के, बस सैम बैंकमैन फ्रीड का फट चल रहा था, चार्ट पे लोग फट कर रहे थे, बस फट कर रहे थे खामखा कि ख़त्म हो गया सोलाना, ये हो गया। कार्डानो के सीईओ ने आके बोल दिया कि हमारी साइड चेन बन जाओ तुम, हमारे लिए लेयर टू ब्लॉकचेन का काम कर दो। बट हुआ क्या, कार्डानो वहीं का वहीं था, डिसबिलीवर्स वहीं के वहीं थे। सोलाना आज की डेट में सौ डॉलर से ऊपर ट्रेड कर रहा है और सात डॉलर पे जो एटमॉस्फेयर था वो एटमॉस्फेयर आपको ढूंढना है, फिर करनी है अपनी फंडामेंटल रिसर्च। फंडामेंटल रिसर्च में आपको पता लगता है कि नहीं, चीज़ तो काम बढ़िया कर रही है भाई, काम बढ़िया कर रही है, तो लोगों को इग्नोर करो, चीज़ को देखो, फंडामेंटल को देखो और फिर देखो चार्ट को। तो अब यहाँ पे बात आती है, अगर आप देखोगे इनके थोड़े से स्टैट्स, तो यहाँ पे स्टेबल कॉइन मार्केट कैप जो है इनकी ब्लॉकचेन पे 2.32 बिलियन डॉलर है। Total value locked is 3.29 dollar, which is very good I would say. और यहाँ पे अगर आप देखते हो चार्ट तो अच्छा अपसाइड मूवमेंट है टीवीएल में, टीवीएल इंक्रीज हो रहा है, राइट। सो यहाँ पे रेवेन्यू देखोगे तो 106,986 यानी कि एक लाख डॉलर का रेवेन्यू बना है। फीस थी यहाँ पे सात लाख डॉलर की अभी तक की। तो यहाँ आर्बिट्रम में बहुत अच्छा एक सेंटिमेंट भी है क्योंकि लोगों को इन्होंने बहुत ज़बरदस्त एयर ड्रॉप दिया है, ठीक है ना। तो कम्युनिटी भी स्ट्रॉन्ग कर रखी है, तो हर पार्ट में आर्बिट्रम मुझे स्ट्रॉन्ग लगता है। अब बात करते हैं फंड की, ठीक है, अब बात करते हैं फंड की, जो मेजर चीज़ है इस वीडियो की। सो यहाँ पे एक अनलॉक आने वाला है। पहली बात तो ये लीनियर अनलॉक है, तीन साल तक चलेगा, ठीक है।
और यहाँ पे अब अनलॉक मार्च सोलह तारीख को आ रहा है, फिर अप्रैल सोलह को आएगा, फिर मई सोलह को आएगा। बट अगर आप देखोगे तो जो सर्कुलेशन सप्लाई आ रही है मार्केट में, ठीक है ना, सो यहाँ पे फोर्टीन परसेंट है, यहाँ पे one fifteen point two percent है, यहाँ पे सिक्सटीन पॉइंट फोर परसेंट है, एक एक परसेंट करके बढ़ेगी। अब यहाँ पे जो एलोकेशन आ रही है वो टीम एंड एडवाइजरी की आ रही है two point seventy percent, investors की आ रही है two point seventy percent, right. So ये ऐसे ही अनलॉक होता चला जाएगा बुल रन तक और लोग सोचेंगे कि अब इसको लेना बेकार है। बट आप अगर पास हिस्ट्री देखते हो मार्केट की, तो जितने भी नए कॉइन जिन्होंने परफॉर्म किया था, जैसे कि गाला, जैसे कि सोलाना, जैसे कि लेट से के डी ए और एक्सी इन्फिनिटी और, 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 और कौन दो चार जो हंड्रेड एक्स वाले जितने भी कॉइन थे, आप सबको देख लो। थोड़ा सा काम आपको करना पड़ेगा देखो, क्योंकि आपको कन्विक्शन तभी बनेगी। एक वीडियो देख के, दो वीडियो देख के पैसा नहीं बनता क्रिप्टो में। पहले भी मैं क्लियर कर चुका हूँ। मुझे भी तब सक्सेस मिली यहाँ पे, मुझे भी तब प्रॉफिटेबिलिटी मिली जब मैंने खुद पे काम करना चालू किया। वीडियो देखना अच्छी बात है, आप मेरी वीडियो देखते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है और बहुत सपोर्ट भी मिलता है, इसलिए मैं ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। बट आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इसके बाद भी आपके पास होमवर्क है करने को, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप पास देखोगे तो बहुत पीछे जाओगे तो पिछले बुल रन का पता ही लग जाएगा आपको कि सप्लाई तो बहुत कम थी। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाई देता हूँ एक एग्जांपल, ठीक है। सैंडबॉक्स की बात कर लेते हैं। तो सैंडबॉक्स ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया था, more than hundred X from exchange launch, right. So अभी भी अगर आप देखोगे तो पूरी सप्लाई तो इनकी अभी भी नहीं आई है मार्केट में। यहाँ पे आप देख सकते हो राइट कि जो सर्कुलेशन सप्लाई है वो अभी भी पूरी सेवेंटी फोर परसेंट आई है। तो जब ये पंप होना चालू हुआ था तब तो शायद twenty four twenty three percent ही थी दोस्त। तो बुल मार्केट में बैड न्यूज़ काम नहीं करती, बुल मार्केट में गुड न्यूज़ काम करती है। जैसे कि हम जब एक बियर मार्केट में थे 2022 में, तो कोई भी गुड न्यूज़ आती थी ना, हल्का सा स्पाइक आता था ऊपर की तरफ और नीचे गिर जाता था प्राइस। तो यहाँ भी ऐसा ही होगा, बैड न्यूज़ आएगी, हल्का सा स्पाइक आएगा नीचे की तरफ और प्राइस ऊपर की तरफ भागता ही चला जाएगा। और जिन लोगों को ये बात नहीं समझ आ रही उनका बुल रन पक्का मिस होगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। सो अब यहाँ पे बात होती है, इस फंड को क्लियर करते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। तो यहाँ पे मैंने एक ट्वीट डाला था, देखो मैं आपको TWITTER पर बहुत सारी चीज़ें देता हूँ, TWITTER पर फॉलो ज़रूर करो, फ्री ऑफ कॉस्ट है भाई, क्या दिक्कत है, एक ऐप ही तो आपको चलानी है, ठीक है। तो उसको फॉलो करोगे वहाँ पे आपको मैं और ऐसी चीज़ें और चार्ट्स और अपडेट देता रहूँगा। तो यहाँ पे मैंने बोला था कि काफ़ी सारे लोग ना फोकस करते हैं टोकन अनलॉक पे, ठीक है। सत्रह फेब को 2024 में एप का टोकन अनलॉक था, ठीक है, ये था टोकन अनलॉक की कैंडल, और उससे पहले की डेली कैंडल्स, उसके बाद की डेली कैंडल आप देखो तो कितना ही इंपैक्ट आ गया मेरे भाई। इतने बड़े अनलॉक में आपने अगर शॉर्ट कर भी दिया तो क्या कमाया आपने, कुछ नहीं कमाया आपने। एक कैंडल का शॉर्ट था और पिछली दस कैंडल या अगली चार कैंडल लॉन्ग की थी, तो लॉन्ग शॉर्ट की तो बात ही छोड़ दो। जो लोग इन चीज़ों को देख के अपनी होल्डिंग सेल कर देते हैं ना, कई कई सारे लोग ऐसा भी कर रहे हैं कि फॉर एग्जांपल अभी आर्बिट्रम चल रहा है दो डॉलर पे, उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो आर्बिट्रम चल रहा है दो डॉलर पे तो स्मार्ट बनते हैं कि दो डॉलर पे बेच देता हूँ फिर वन सेवेंटी पे ले लूँगा। तो भाई अपना काम कितना बढ़ा रहे हो आप, दो डॉलर पे चीज़ बेच दी, अब बैठे रहो, उसको देखते रहो देखते रहो, हर कोई नहीं कर पाएगा। अगर आप एक जॉब गोइंग पर्सन हो, अगर आप एक बिजनेसमैन हो, स्टूडेंट हो, ठीक है, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट क्रिप्टो में तो बहुत कम लोग होंगे, और हंड्रेड परसेंट जो हैं वो भी ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करते कि बेच दिया। जब आपको लॉन्ग टर्म कन्विक्शन है किसी चीज़ पे, तो शॉर्ट टर्म प्राइस एक्शन को ट्रेड करने की जगह थोड़ा सा और लालच अगर आप कम कर लो अपने अंदर, यानी कि मैं और थोड़ा सस्ता मिल जाएगा, क्वांटिटी बढ़ जाएगी, ये सब चीज़ें एक मैं बता रहा हूँ आपको लूजिंग स्टेज पे ले जाएंगी। जितना आप ज़्यादा छेड़ाखानी करोगे ना स्पॉट के पोर्टफोलियो में, उतना ही आपके लिए बेकार हो जाएगा। तो अगर आप देखो कि यहाँ पे जब मैंने ट्वीट डाला था तो 1.73 डॉलर का एप कॉइन था after two days of unlock. और आज अगर आप जब ये वीडियो देख रहे हो सो यहाँ पे 1.96 डॉलर पे एप कॉइन चल रहा है। तो क्या हुआ टोकन अनलॉक से? कुछ भी नहीं हुआ। जो वेल्स हैं, जो, जो इन्वेस्टर्स हैं, प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं, सीड इन्वेस्टर्स हैं, या जो टीम है, उनको भी आपसे अच्छा पता है कि बुल रन चल रहा है और अगला एक साल बहुत बढ़िया है, तो वो अपनी होल्डिंग को सस्ते में क्यों बेचेंगे जब उनको महंगे में बेचने का चांस मिलेगा। सो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखना। अब आ जाते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे इस वीडियो के, और फिर वीडियो को करेंगे ख़त्म। और आई होप आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हुई होंगी और वीडियो लगी होगी अच्छी, और अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करोगे। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कुछ लेवल्स मैं आपको बताना चाहूँगा। 1.69 से लेके 2.27, 2.27 का इतना क्या सिग्निफिकेंस है तो मैं आपको बता देता हूँ कि 2.27 के ऊपर ना डेली कैंडल हमें एक भी क्लोज होती हुई नहीं दिखी अभी तक। तो यहाँ पे लगाएंगे एक अलर्ट, अलर्ट लगाना सीख लो। यहाँ पे मैंने हॉरिजॉन्टल रे खींची हुई है, राइट, हॉरिजॉन्टल रे, ठीक है, और इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एक अलार्म क्लॉक बनी आएगी। अलार्म क्लॉक पे क्लिक करूँगा तो मुझे चाहिए वंस पर बार की नोटिफिकेशन। जैसे ही ये इसको क्रॉस करे क्रिएट कर दी, जैसे ही ये क्रॉस करेगा ये ऑल टाइम हाई यहाँ पे अपना क्रॉस करेगा, और यहाँ पे पैटर्न भी बुलिश ही है। सो ऑल टाइम हाई जब क्रॉस करेगा, इसके ऊपर वन डे कैंडल सस्टेन करेगी 2.27 के ऊपर, तो यहाँ पे नए ऑल टाइम हाई बनते दिखेंगे और जल्दी दिखेंगे क्योंकि फट भी आ गया। अब क्या कहता है हमारा इंडिकेटर, हमारा सेटअप क्या कहता है वो भी देखते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे हमें क्या सिचुएशन चाहिए मैं बता देता हूँ आपको। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सिचुएशन मुझे क्या चाहिए मैं बता देता हूँ अपने सेटअप के अकॉर्डिंग। सो वो थोड़ा आपको हेल्प करेगा। ये एक ग्रीन सिचुएशन थी, let me show you. So उसको मार्क कर लेते हैं चार्ट पे, हमें ज़्यादा अच्छा एक आइडिया रहेगा। ये ग्रीन सिचुएशन थी, रेड लाइन ने ग्रीन लाइन को ऊपर की तरफ क्रॉस कर दिया था, ठीक है। और ये भी एक अच्छी सिचुएशन थी जहाँ पे हमें जो पीछे गन पाउडर है उसने भी सपोर्ट दे दिया था, यानी कि वॉलेटिलिटी अच्छी थी मार्केट में, स्पेसिफिकली आर्बिट्रम में। तो जब दो ग्रीन पॉइंट मैंने मार्क किए हैं उसके बाद मूव कैसे आई ये देख लो, ठीक है ना। मूव अच्छे खासे है, पहले ग्रीन पॉइंट से, पहले ग्रीन पॉइंट मार्क से मूव आया था एटलीस्ट 57% का, which is a decent gain I would say. And दूसरे उससे आया था सीधा सीधा गेन 122% का। तो 122% भाई कम नहीं होता। यहाँ पे फिर आपका अगर जैसे कैपिटल कम था तो आप अपना बैक फ्री कर सकते थे, आर्बिट्रम आपके पोर्टफोलियो में आ गया ना, आप मूव ऑन कर सकते थे, राइट। सो अगर आपको आर्बिट्रम में एंट्री लेनी है, you always use partial entries. Partial entry में आप कभी लूजिंग सिचुएशन में नहीं आते हो, हमेशा विनिंग सिचुएशन में आते हो। ये अभी पार्शियल एंट्री बता दूंगा कैसे बनती है, हर वीडियो में बताता हूँ ताकि आपको फ़ायदा हो जाए। So one day time frame को अगर हम देखेंगे, so one day time frame में सिचुएशन क्या कहती है ये देखना चाहूँगा। देखो जब थ्री डे टाइम फ्रेम में सिचुएशन अच्छी हुई थी तो वन डे में भी अच्छी हो गई थी। This was the situation. इसको थोड़ा सा मैं आगे कर लेता हूँ क्योंकि अब हम वन डे टाइम फ्रेम को स्टडी कर रहे हैं ना, राइट। सो अब यहाँ पे ये सिचुएशन दोबारा मुझे बनती दिख रही है। Red line is above the green white line, ये देखो Red line is above the white line. अब बस हमें ये ग्रीन लाइन का फॉलोअप चाहिए, हमें ग्रीन लाइन ऐसी जाती चाहिए, दोनों लाइन ऊपर, और ये जो गन पाउडर है ये भी हमें ऊपर जाता चाहिए, तो ये हमें मिलेगा। तो यहाँ पे एक अच्छी सिचुएशन बनेगी जैसी यहाँ बनी थी। तो आर्बिट्रम पे पूरा ध्यान दे, फंड पे ध्यान मत दे, पहले अपना करे फंडामेंटल एनालिसिस, ठीक है, पहले समझ लें चीज़ को है क्या, आपको चाहिए भी कि नहीं चाहिए। कन्विक्शन नहीं होगा तो होल्ड नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। कन्विक्शन सबसे बड़ी चीज़ है कि हाँ मैं ये चीज़ ले रहा हूँ, ये बढ़ेगी। अपने अपने अंदर विश्वास रखना चीज़ के ऊपर वो बहुत ज़रूरी है, वरना फिर क्या होता है, आप लोग हल्का सा वो क्रैश आएगा, आप वो डर गए, मेरे तो पैसे गए, आप बेच दोगे। जैसे ही आप बेचोगे वो चीज़ आपको ऐसे लेवल पर जाके दिखेगी, फिर आप कभी खरीदने की सोचोगे ही नहीं। सो यहाँ पे पार्शियल एंट्रीज कैसे लेते हैं ये बता देता हूँ तो वीडियो करता हूँ ख़त्म। बहुत ईजी चीज़ है, काफ़ी सारे लोग फॉलो करते हैं स्ट्रैटेजी को हमारी। तो फोर्टी, ठीक है, कोई भी चीज़ आपको अच्छी लगती है, अब चलो फोर्टी को हटा देते हैं, फोर्टी पुराना हो गया यार, अब हम बुल रन में हैं तो फोर्टी नहीं फिफ्टी का रिस्क लेंगे, या फिर मैं बोलता हूँ सिक्सटी का भी रिस्क ले सकते हो आप, ठीक है। सिक्सटी परसेंट आपने रिस्क ले लिया क्योंकि आप बुलिश थे किसी भी प्राइस पॉइंट पे, आपको लगा कि ये वीडियो आपने देखी, अपनी रिसर्च करी, आपको लगा कि हाँ भाई आर्बिट्रम तो कुछ करेगा और यहाँ पे जो फंड बन रहा है उसका ज़्यादा फ़ायदा, मतलब इंपैक्ट जो प्राइस पे है वो नेगेटिव नहीं आएगा। सो आपने सिक्सटी परसेंट से एंट्री ले ली, फोर्टी परसेंट जो है दोस्त, फोर्टी परसेंट जो है आपने हाथ में रखा हुआ for the worst case scenario, जाने दो नीचे, फिर क्या हुआ आप दोनों साइड विनिंग सिचुएशन पे आ गए। गिर गया तो और सस्ता खरीद लोगे क्योंकि कन्विक्शन तो है ही चीज़ पे कि अच्छा परफॉर्म करेगी, फंडामेंटली अच्छी है और सब चीज़ें। और अगर ऊपर चली गई तो सिक्सटी परसेंट पे ही गेन लेना, मज़े करना, ये फोर्टी परसेंट हाथ में है, काम आ जाएगा आगे किसी कॉइन में, किसी अपॉर्चुनिटी में, राइट। सो इस तरीके से काम करना बहुत ज़रूरी है क्रिप्टो में। आप अगर मानो या ना मानो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, हम हैं यहाँ पे बुल रन में। जो मैक्सिमम मुझे लगता है कि अगर बिटकॉइन में अगर करेक्शन आनी भी है, जो कि अभी चार्ट पे तो नहीं दिखी मुझे, ना शॉर्ट टर्म में ना मिड टर्म में ना लॉन्ग टर्म में, सो वो मुझे भी नहीं दिखी, पर जब आएगी भी तो बीस परसेंट की करेक्शन पूरे पिछले एक साल डेढ़ साल हमने देखी, उससे फालतू की करेक्शन देखी नहीं है। बीस परसेंट आ भी जाएगी तो बिटकॉइन पचास हज़ार से नीचे जाएगा नहीं। सो पचास हज़ार पे जब था तो लोग चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे तीस पे, बत्तीस पे, तीस पे, बत्तीस पे खरीदूंगा, कहाँ है वो लोग, गायब हैं। तो गायब मत हो मार्केट से, फ़ायदा उठा लो। जिस समय का आप वेट कर रहे थे इतने टाइम से, वो समय आ गया है। थोड़ा सा अगर फंड को मैनेज करके चलोगे, रिस्क को भी माइंड में लेके चलोगे और कन्विक्शन से रिसर्च करके चलोगे, तो आप यहाँ पे पैसा ज़रूर बनाओगे। और कई सारे लोग नीचे कमेंट करेंगे कि ख़रीदना है या नहीं ख़रीदना है, लॉन्ग कर दूँ, उस टाइप के लोग भाई पैसा नहीं बना पाते। ऐसे एकदम से किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होना, आपको आपका पैसा हार्ड अर्न मनी है, उसके लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। ये थी मेरी वीडियो, मैंने आपको बता दिया ऐसे फंड से टोकन अनलॉक से कुछ नहीं होता। एग्जाम्पल आप पूरी पास्ट बुल मार्केट का देख सकते हो, token unlock is just a FUD. यहाँ पे एक लास्ट एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, फिर वीडियो करूँगा एंड, और क्योंकि ज़रूरी है ये सब चीज़ें आपको दिखाना ज़रूरी है। हम बात करते हैं मायरिया की, one of my favourite coins. And यहाँ पे आप देख रहे थे ना, यहाँ पे था मैक्सिमम फड टोकन अनलॉक का, वो टोकन मार्केट में आ रहे हैं, मार्केट में आ रहे हैं, मार्केट में आ रहे हैं, अभी भी आ रहे हैं। हंड्रेड परसेंट अनलॉक थोड़ी हो गया, अभी भी आ रहे हैं। कितना पंप है यहाँ से पता है, बॉटम से, लेट्स गेट दिस, ग्यारह सौ परसेंट का पंप है, इलेवन एक्स, ठीक है ना, इलेवन एक्स का पंप है, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो बनाई थी यूट्यूब पे, आपको बताया था दिस इज़ ब्रेकिंग आउट, जाके पुरानी वीडियोस देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। बुल रन माइंड में रखोगे तो बुल रन आएगा। बियर मार्केट या डंप का वेट करते रहोगे तो फिर बुल रन हाथ से निकल जाएगा। तो मिलेंगे दोबारा नई वीडियो, नए कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के साथ। ब्लॉग ब्लॉग पर मैं हूँ आपका होस्ट लक्ष्मण। ध्यान रखिएगा दोस्तों।